महराश्ट्र की सियासत में रविवार का दिन बड़ा भुचाल लेकर आया अजीत पवार ने एक बार फिर बीजेपी का दामन धामा है अपने चाचा और दिगजनेता शरत पवार को बड़ा जटका देते हुए भतीजे अजीत पवार महराश्ट्र सरकार में शामिल हुए अजीत पवार ने अपने समर्थक विधायकों के साथ राजभवन में सियम एक नाज शिंदे सरकार में डिप्टी सियम पत कीशपत ली इसके अलावा वरिष्ट नेता चगन भुजबल समेथ NCP के नौ विधायकों ने मंत्री पत कीशपत ली बता दे ये पहला मौका नहीं है 23 नवंबर 2019 के सुबे 8 बजे भी अजीद पवार ने सुबे में सब को चौकाते हुए बीजेपी के साथ हाथ मिला कर सरकार बनाई थी देवेंद्र फड़नविस ने सियम और अजीद पवार ने डिप्टी सियम किशपत ली थी हाला कि ये सरकार एक दिन भी नहीं चल सकी थी शाम होते ही अजीद पवार ने समर्थन वापस लेते हुए सरकार को गिरा दिया था ये पुराना वाक्या इसलिए चर्चा में है दरसल हाल ही में एनसीपी प्रमुख शरत पवार ने दावा किया था कि साल 2019 में अजीद पवार ने कोई अकेले बगावत नहीं की थी बलकि फटनविस को समर्थन दे कर सरकार बनाना और फिर गिरा देना दोनों शरत पवार के प्लैन का हिस्सा था पवार ने कहा था कि बीजेपी सत्ता में आने के लिए किसी के भी साथ जा सकती है मैं यही साबित करना चाहता था और यह साबित हो गया आप इसे मेरा जाल कह सकते हैं या कुछ और या आपको तै करना है ऐसे में शरत पवार का ये बयान रविवार को घटे सियासी उठा पटक के बीच खूब वारल हो रहा है हालिया घटना करम के पीछे भी शरत पवार का हाथ है ये तो फिलहाल साफ नहीं हुआ है मगर भतीजे के फिर से डिप्टी सीयम बंदे और कई बड़े विधायकों के महराश्चों सरकार में शामिल होने पर शरत पवार ने कहा कि एंसीपी टूटी नहीं है पार्टी ने सरकार का समर्थर नहीं किया है बलकि ये विधायकों का ही फैसला है ऐसे में आने वाले दिन महराश्चों की सियासत में काफी हैं माने जा रहे है क्लिएर थाउब से महर्वों कikle ठाने टलेको झाले झाल कया चात्वर ब biriON कि विधायकों की सियासत Unsur